दोस्तों, आज मैं ऐसी अभिनेत्री के बारे में बात करने वाले हैं जो अपनी एक्टिंग के कारण कम और स्टार किड होने की वजह से अक्सर चर्चाओं में बनी रहती है। और क्या आपको पता है Sonakshi Sinha कैसे बनी रातों रात सुपरस्टार? और Sonakshi Sinha ज्यादातर अक्षय कुमार और अजय देवगन के साथ फिल्म करना क्यों चाहती है और इसके पीछे की वजह क्या है? आए दिन किसी न किसी वजह से ट्रोल होना पड़ता है। और अभी हाल ही में सलमान खान के साथ शादी को लेकर काफी ज्यादा चर्चाओं में थी। आज हम जानेंगे जो उन्होंने एक मुकाम हासिल किया है वो टैलेंट के दम पर किया है या फिर इसकी वजह कुछ और है। जी हां दोस्तों, आज हम जिस एक्ट्रेस के बारे में बात करने वाले हैं वो एक्ट्रेस Sonakshi Sinha है। सोनाक्षी की पहली फिल्म थी मेरा दिल दे के देखो। ये फिल्म साल 2005 में आई थी। इस फिल्म में इसने कॉस्ट्यूम डिजाइनर काम किया था। जब ये फिल्म आई थी तब सोनाक्षी का वजन 104 किलो था, यानी कि सोनाक्षी उस समय बहुत मोटी हुआ करती थी। तो फिल्मों में आने के लिए वो अनफिट थी, लेकिन धीरे धीरे समय बीता गया और सोनाक्षी पर सलमान खान की नजर पड़ते पड़ते आखिर एक दिन ढंग से बढ़ गई। हालांकि सोनाक्षी के माता पिता नहीं चाहते थे कि वो फिल्मों में आएं और उस तरह के रोल करें जैसे कि दूसरे स्टार किड करते हैं, लेकिन परिवार तो ये चाहता था कि सोनाक्षी पर्दे के पीछे काम करती रहे और बॉलीवुड में ही कॉस्ट्यूम डिजाइनर या फिर कुछ भी बनी रहे। जब सलमान खान और सोनाक्षी की दोस्ती बढ़ने लगी तो सलमान खान ने अपना वजन घटाने की सोनाक्षी को सलाह दी, लेकिन तब भी सोनाक्षी ने मना कर दिया। सलमान खान ने उन्हें बार बार फोर्स करने लगे तो सोनाक्षी मान गई और उसने अपना वजन घटाने का मिशन शुरू कर दिया। सलमान ने सोनाक्षी से वादा किया था कि अगर वो अपना वजन घटा लेती है तो उसे अपनी फिल्म में डेब्यू करवाएगा। सोनाक्षी ने अपने वजन को कम किया और गिफ्ट में मिला सलमान भाई का साथ। जी हाँ, सोनाक्षी को गिफ्ट में दबंग मूवी नहीं बल्कि सलमान खान मिला था। मीडिया के मुताबिक सलमान खान और सोनाक्षी दोनों का रिलेशनशिप चलता रहा। सोनाक्षी को फिल्म में मिलती रही। अब ऐसा नहीं है कि सलमान खान ने सिर्फ सोनाक्षी को ही लॉन्च किया हो, बल्कि और भी कई लड़कियों को इन्होंने बॉलीवुड में लॉन्च किया था, जिसमें जरीन खान, स्नेहा उल्लाल, डेजी शाह, भूमिका चावला, सलमान खान ने इन सभी अभिनेत्रियों को फिल्में दिलाई। लेकिन आज के समय में कोई भी अभिनेत्री बॉलीवुड में टिक नहीं पाई और नहीं चल पाई। तो फिर Sonakshi Sinha में ऐसा क्या है कि सलमान खान इसे फिल्मों में लेने का हमेशा ही ठेका ले लिया है। सलमान खान सोनाक्षी को बड़े-बड़े बैनर की फिल्में खुद रिक्वेस्ट करके दिलवाते हैं। अक्षय कुमार, अजय देवगन जैसे बड़े-बड़े कलाकारों के साथ में सोनाक्षी ने जितने भी फिल्मों में काम किया है वो सारी की सारी फिल्में सलमान खान की मेहरबानी थी। सोनाक्षी ने अपने करियर के दौरान बड़े-बड़े अभिनेताओं के साथ यानी मंझे हुए खिलाड़ियों के साथ काम ज्यादा किया है, क्योंकि इन्हें मंझे हुए अभिनेताओं की फिल्म बड़े बजट की होती है। राउडी राठौर और जोकर में अक्षय कुमार के साथ, सन ऑफ सरदार में अजय देवगन के साथ, दो दबंग सीरीज में सलमान खान के साथ में, अक्षय कुमार के साथ में तो इन्होंने कई सारी फिल्में की हैं, लेकिन साल 2013 में सोनाक्षी को पहली बार अपनी एज ग्रुप के एक्टर के साथ में काम करने का मौका मिला और ये एक्टर था रणवीर सिंह और फिल्म का नाम था लुटेरा। इस फिल्म के दौरान सोनाक्षी को एहसास हुआ कि अपने एज के लोगों के साथ काम करने के अलग ही अनुभव होते हैं। इस फिल्म के दौरान रणवीर और सोनाक्षी के अफेयर की खबरें भी आने लगी थीं। हालांकि इनके अफेयर की ज्यादा दिनों तक खबरें नहीं चल पाई और फिल्म फ्लॉप होते ही इनका रिश्ता भी टूट गया। सोनाक्षी जानती हैं ना तो उसके बस की एक्टिंग करना है और ना ही इनका फिगर बॉलीवुड की अन्य अभिनेत्रियों की तरह है, इसीलिए सोनाक्षी ने सलमान खान, अक्षय कुमार जैसे जाने पहचाने कलाकारों के साथ काम करना ही उचित समझा। Once upon a time in Mumbai दोबारा, बॉस, हॉलीडे जैसी फिल्म में अक्षय कुमार के साथ बैक टू बैक आ रही थी। मीडिया में भी बात चलने लगी थी कि अब सोनाक्षी का अक्षय कुमार के साथ अफेयर चल रहा है। इसके बाद कहा जाता है कि ट्विंकल खन्ना ने अक्षय कुमार को सोनाक्षी के साथ काम करने से मना कर दिया था, जिसके बाद इनकी फिल्में साथ में आनी बंद हो गई थी। लेकिन साल 2019 में इनकी एक फिल्म आई थी मिशन मंगल, लेकिन इससे पहले कई साल तक इनकी कोई भी फिल्म नहीं आई। साल 2013 में सोनाक्षी और शाहिद कपूर एक फिल्म में साथ में काम कर रहे थे और वो फिल्म थी आर राजकुमार। और इस फिल्म के दौरान ही मीडिया में चर्चा चलने लगी थी कि शाहिद कपूर और सोनाक्षी का अफेयर चल रहा है, लेकिन फिल्म रिलीज हुई और जल्दी फ्लॉप हो गई। फिल्म के बाद ये दोनों कुछ समय तक साथ में दिखाई दिए, लेकिन साल डेढ़ साल के बाद इन दोनों ने भी अपने अपने रास्ते अलग कर लिए। साल 2015 में अर्जुन कपूर की तेवर नाम की फिल्म में साथ में काम कर रहे थे। इस फिल्म के दौरान भी दोनों पार्टी और क्लब में साथ जाते थे और लेट नाइट पार्टीज में भी अक्सर दिखाई दिया करते थे, जिसके बाद खबरें चलने लगी थीं कि इन दोनों का भी अफेयर शुरू हो गया है। हालांकि इनका रिश्ता भी बहुत ज्यादा लंबा नहीं चला था और जल्द ही खत्म हो गया था। सोनाक्षी के साथ में प्रॉब्लम यह थी कि सोनाक्षी जब भी अपनी एज ग्रुप के लोगों के साथ काम करती थी तो उसकी फिल्में फ्लॉप हो जाती थीं और जब मंजे हुए खिलाड़ियों के साथ यानी कि अपनी उम्र के दो गुनी उम्र के अभिनेताओं के साथ जब रोमांस करती थी तो वो फिल्में हिट हो जाती थीं। सोनाक्षी ने जब फिल्मों में डेब्यू किया था तब से ही वह कई सुपरहिट फिल्मों का हिस्सा रही है, लेकिन एक भी ऐसी कोई फिल्म नहीं आई जिसमें सोनाक्षी ने सच में एक्टिंग की हो या फिर ऐसी फिल्में जिसमें सोनाक्षी के फिल्मों की तारीफ हुई हो। हर एक फिल्म में इसका रोल शो पीस होता था या फिर कमर मटकाने का ही होता है। ऐसा नहीं है कि सोनाक्षी ने फिल्मों में एक्टिंग करने की कोशिश नहीं की या फिर इस बेचारी को एक्टिंग करने का मौका नहीं दिया गया। अकीरा, हैप्पी फिर भाग जाएगी, खानदानी सफर, खान और नूर जैसी फिल्में थीं जिसमें अपने एक्टिंग के हुनर को लोगों तक पहुंचा सकती थी, यानी कि अपनी आंखों से लोगों को दीवाना बना सकती थी, बोले तो अपनी एक्टिंग से लोगों का दिल जीत सकती थी। इन फिल्मों में इन्होंने लीड एक्ट्रेस के रूप में काम किया। इन फिल्मों के सारे रिस्पांसिबिलिटी भी इसी के ऊपर थी, लेकिन ये सारी फिल्में इसकी बकवास एक्टिंग की वजह से फ्लॉप हो गई। Sonakshi Sinha इन दिनों अपनी एक्स प्रेमी जहीर इकबाल के साथ एक मूवी कर रही है जिसका नाम है डबल दिल। साल 2021 में ही जहीर इकबाल के साथ पार्टी में एंजॉय करते हुए एक फोटो सोशल मीडिया में डाल दिया था, जिसके बाद वह काफी ज्यादा ट्रोल हुई थी। इसके बाद मीडिया में बयान दिया गया कि जहीर इकबाल ही उसका असली बीएफ है और वह उसी से निकाह भी करेंगी, जिसके बाद वह और भी ज्यादा ट्रोल हुई। सोनाक्षी तब भी काफी ट्रोल हुई थी जब 2020 में सुशांत की हत्या हुई थी और इसने बयान दिया था कि बॉलीवुड में कभी भी किसी के साथ में भेदभाव नहीं किया जाता है, जबकि यह भी बिहार के रहने वाले हैं और इसी के साथ में सुशांत भी बिहार के रहने वाला था। इसके बाद भी यह काफी ज्यादा ट्रोल हुई थी और जब इसने अपना ट्विटर अकाउंट डीएक्टिवेट कर दिया था, तब से लेकर आज तक सोनाक्षी ने ऐसी कोई भी बयानबाजी नहीं की जिसके बाद वह ट्रोल हो सके, लेकिन लोग इसे तब भी ट्रोल करते रहते हैं। इनकी फिल्म की बात करूं तो टोटल धमाल और दबंग सीरीज के अलावा देखा जाए तो साल 2021 तक इनकी सारी फिल्में फ्लॉप रहीं। हालांकि ये दोनों ही फिल्में कलेक्शन के हिसाब से हिट रही थीं। सोनाक्षी के ओवरऑल फिल्मों की बात की जाए तो इसने पिछले पांच साल में एक भी सुपरहिट फिल्म या फिर हिट फिल्में नहीं दी है। लेकिन हैरानी की बात यह है कि इसे लगातार फिल्में मिलती रही हैं और आगे भी मिलती रहेंगी जब तक सलमान खान का हाथ इसके सर पर है। अभी कुछ ही दिन पहले सलमान खान की पीआर टीम ने सोनाक्षी और सलमान खान की जोड़ी वाली पिक वायरल भी करवाई थी, जिसका कारण है कि दिसंबर 2021 में सोनाक्षी अपने बॉयफ्रेंड जहीर इकबाल के साथ में डबल एक्शन मूवी की शूटिंग में व्यस्त है, जो कि 2022 के एंड तक रिलीज होगी। लिहाजा सोनाक्षी को कंट्रोवर्सी का हिस्सा सभी इसे बनाने की तैयारी शुरू हो चुकी है ताकि लोग उसकी आने वाली फिल्मों का बेसब्री से इंतजार करें। तो दोस्तों, Sonakshi Sinha के बारे में जानकर कैसा लगा आज का हमारा वीडियो हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा ज्यादा से ज्यादा लोगों तक और ऐसी और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए फॉलो करें हमारे पेज को। और आज ही और भी वीडियो यूट्यूब पर देखने के लिए नीचे कमेंट सेक्शन में लिंक दी गई है, जिसके ऊपर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि हमारे हर लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आपको मिलेगी सबसे पहले। धन्यवाद।